तो हे गाइस वेलकम बाक टू आवर नियो वीडियो जिसका नाम है वेक अड़ बाइट कीचर तो आज हम बनाने जा रहे है कुछ अलग और कुछ मज़ेदार और सबसे जाधा कॉंटिटी का है बहुत जाधा कॉंटिटी का है मतलब यह कॉंटिटी में कम से कम दस आदमी तो मेरे हिसाब से इस कॉंटिटी में दस आदमी भर पेट खा लेंगे खाना तो आज हम लोग बनाने वाले वो रेसिपी का नाम है तंदूरी चिकन तंगडी और शुप्रिया बनाने वाली है हम और ममी दोनों मिलकर के बनाने वाले बैसिकली हम लोग दोनों मतलब कुछ से ट् तो ममी बताओ क्या है अपने पास चिकन तंगडी है इसको अधर कटकी है तक इसमें अंधर मसाला जाए और यह पीस को बताओ कैसे प्रॉपरली कटकी यह देखो कितने बड़े भाई साब और टोटल कितने पंद्रा है पंद्रा पीस है तो और क्या क्या है इसके साथ अभी तो अभी सबसे पहले क्या करेंगे सबसे पहले इसमी जाएगा नमा एक चमच नमा बड़ा बर्के फिर दय जाएगा दो चमच बड़े बड़े फिर जाएगा इसमें तंदुर मसाला एक चमच चिकन तंदुरी मसाला और यह घर का गरम मसाला एक कश्मीरी मिर्च मसाला एक चमच अरे घर का लाल मसाला एक धना जीरा पाउडर है तो अब यह क्या डाल रहे है अध्रक लशन पर पेष्ट है अचा अब यह सब लगा के प्रेश्ट के लिए अधा गंटा के लिए रख देती तो मम्मी अभी मिक्स कर दिया सब अंसर निक्स किया है अभी इसको रेश्ट के लिए रख देते अधा एक गंठे के लिए एक गंडे के लिए रख देनेगा तो मम्मी अभी क्या डाल रहे हो एक कटोरी तेल दालने का इसमें पूरा वरके एक कटोरी पूरा ये डालचीनी है दो गड़े और लॉंग और मिरी है इस तड़के के लिए डाल देने इसमें जाएगा प्याच प्याच को ब्राउन होने तक फ्राइ करने का अल्रेडी इसमें मम्मी ने तेल डाल के रख दिया आया अब इसको फ्राइ करने वाले ना मम्मी और तब तक यह यहां पक रहा है तब ही चलो मम्मी फ्राइ करते है इसको अभी फ्राय ओचुका है दो मिनिट खाली फ्राय कर न को अच़ा है और तो मिनिट फ्राय करके साइड में रख देने का अच्छा तो बाद में यह सब मिक्स होगा इसमें अहाँ, आटा दीगे अरे तिरको आता है बनाने नहीं नहीं आता है वाख़र अरे नहीं नहीं है और में ब्राउन हो गया गया पूरा आपने के लिए डाल जाएगे अब इसमेंशान के लिए डाल जाएगे तरभे अठाले सुप्तों अर्च मतर और सब मसाले जाएंगे अंदर जितना तंदु जितना तमड़ी के लिए लगा है उसमें सब मसाले इसमें जाएंगे तो अब एक ग्लास पाने डाल दिया कि और क्या जाएगा मुम्मे दभी अधे बीधा इसमें देखो इसमें से अधा दभी इसमें जाल तुम्हा एक पूरा अधा डाल ये ठीक है अब इसको पकने के लिए रजेते हैं तो आज देखो इसमें नमस इत्मा डालें ऐगा कि इसको बिच बिच में हिलाते रहने का इसा और फिर अभी दगकन मारके छोड़ देते छोड़े लिए और दगकन मारके छोड़ने के बाद अब बीजबीज में हिलाने का नहीं अब इसाब फ्राइ करके हो गए अभी इसको खोल के देखते क्या हुआ इधर इस वह इसमें यह करके लाइन में लगाई इसके लिए तो चलो स्टाइट करते हैं तो इसको अब अब इसमें मसाला बच गया है वह दो के इसमें डाल देते हैं तो तो अब इसमें पूरे पंद्रा के पंद्रा पीस अंदर डाल दिये है मम्मी ने तो अभी मम्मी क्या करेंगे अभी इसको ढ़के एक गंटे के लिए रख दीते हैं देखो अब यह पक गया है तो अभी मम्मी क्या करेंगे दन्या पत्ता डाल के दो मिनिट के लिए डब के रखने का पिर अपना रेसिपी कंप्लीट रेडी हो गई तो फाइनली थक गया हूँ मैं इतना है और हम में थक गया है शूट किया मस्तव बनाया था और चैलेंज इतना हेवी था कि मैं सो गया और एंड हम लोग थोड़ा लेट कर रहे है क्योंकि बहुत जादा टाइड हो गया और शूट खतम होते होते पिलाल अभी छे बज चुके हैं तो मतलब शूट ही खतम हुआ छे पांच बजे ना कि हम लोग अभी रेस्ट करने के लिए हम मेरा है चालो कि यह थे बारा बजे को चालो कि आज बहुत जादा है भी हो गया लाइक करो शेयर करो और आपने अब तक वेगन बैट कीचिन को सब्सक्राइब ने किया तो अभी जाके सब्सक्राइब करो अब तक के लिए खाव पी और मौज करो बाई यह इसका पागलपन चलता रहेगा तो आप लोग इंज्वाए करो और एक खास बात यार आप लोग कमेंट करके बताओ कि रेसिपी में क्या शूट करें नहीं करें यह चीज़ आप लोग कमेंट करके हम लोग को प्लीज बताओ कि हम लोग सब के कमेंट्स पढ़ते हैं इसलिए कमेंट्स करो हम लोग कमेंट्स अब के पढ़ते हैं तो सो बाई